अस्सलाम अलेकुम आज का जो हमारा वीडियो है वो गिराज पारकिंग के बारे में है यानि स्टूटन ऐसे कौन से मिस्टेक है जो स्टूटन कर लेते हैं जिसे फिलीस उसको पहल करा देते हैं और इसका सही तरीका क्या है आज हम इस वीडियो में स्टिप बाई स्टिप सेखेगे तो चलिए शुरू करते है और गिराज पारकिंग के बारे में सीखते है गिराज पारकिंग में आपको राइट साइड में या पिर लफ्ट साइड में इस तरह के से गाड़ी मिल जाएगी तब जब आपकी बारी आज जाएगी तो आपने जाना है गाड़ी में बैटना है सीट एज़स्मेंट, सीट पिल्ट वगएरा करना है इसके बाद आपने रिवर्स गेर लगा के पीचे की तरफ जाना है पर जिस जगा को मैंने पॉइंट नमबर वन का नाम दिया है यानि मैं गलास का जो कॉर्नर है जिदर वाइपर का आई रिमोक है ये वाला पॉइंट और दूसरा जो ये पाइप लगा है इसको मैंने पॉइंट नमबर टू का नाम दिया है ये दूनों पॉइंट जब आमने सामने हो जाए तब अपने गाड़ी की स्पीट को स्लो करना है और पूरा स्टेरंग गुमाना है यानि अगर आप लिप्ट साइड में जा रहे हो तो लिप्ट साइड में स्टेरंग गुमाओगे या राइड साइड में जा रहे हो तो राइड साइड में स्टेरंग गुमाओगे स्टेरंग गुमाने के बाद आराम आराम से पीछे जाओगे और दूनों साइड मिरर देखोगे तब आपके जो टार्गिट है यानि जो पाइप लगे है उसकी बीच में अपने गाड़ी लेके जाना है तो दोने मिरर में अपने पाइप को देखना है और दोनों साइड में गाड़ी का गेप पराबर करना है अगर एक साइड में पासला ज्यादा है दूसरी साइड में पासला कम है तो जिस साईट में पसला ज्यादा है वही साईट में आप स्टेरिंग फोर्ड़ा सा कट कर लोगी इस तरीके से आपका गार्ड़ी वही साईट में चला जाएगा और दूनों साइट का गेपski पराबर हो जाएगा पराबर होने के बाद स्टेरिंग सीधा कर लो और तोड़ा सा पीछे जाओ कि पीछे वाला टंडा जो है वो टच ना हो जाए तब आप स्टॉप कर लो स्टॉप करने के बाद पिर आपने निकलना है और दूसरे साइड में जाना है अगर आप राइट साइड से आए हो तो पिर आपको निकल के लिफ्ट साइड में जाना होगा और अगर लिफ्ट साइड से आए हो तो पिर आपको निकल के राइट साइड में जाना होगा अभी हम राइट साइड से आये हैं इसलिए हमको गाड़ी निकाल के लिफ्ट साइड में लेकि आना है लिफ्ट साइड में आने के लिए आप गाड़ी बाहर लेकि आओगे और जो लिफ्ट साइड वाला मिरर है पहले वाले डंडे के साथ यानि पहले वाली पाइप के साथ जब इस तरीके से बराबर हो जाए तब आपने स्टेरंग को पूरा लेट साइड में गुमाना है और आराम आराम से गाड़ी को अंदर लेकि आना है हयाल लगना है कि कोई भी साइट में गाड़ी फाइब के साथ टच ना हो जाए गाड़ी अंदर लाने के बाद गाड़ी निटर करकी हैंड़िक उपर करना है और इसी तरीके से आपका पारकिंग कम्प्लीट हो जाता है